की होया, जेहा अमरसर सहथ जिले दे बेच की एक काले नाग ने क्रोडा रुपया एक मिंट दे बेच खा लिया अ ते बाद बेच का जेहा टंग उस परवार दे उते मार्या कि हासदा खेड़ दा चंगा नौजवान अज मंजे दे उते प्या अपनी मौत नूँ डी करिया है जाना वजेहा की होया हते केस ने देख्या हो काडा नाग जान के तुसी हरान रह जाओगे परमात्मा दे रंगा नूँ सामझना बंदे दे हाथ देवेच नहीं है वो परमात्मा तो डर के रहना ही चंगी गल है क्योंकि पता ने केड़े बे ले वो परमात्मा राजतों पे खारी बना देंदा है ये नहीं किसी चीज़ दा मान करना चाहिदा है एक छोटी जे गलती बंदे नो किते दो कित तक पहुंचा देंदी है इस गल दा अंदाजा लगोना बहुत मुश्किल हो जानदा है अज जिस गल वार यापा तो हनू दसन जा रहे हैं हैं उसनू सुनके तो अड़ी एक वार रूख कम जावेगी परमात्मा दे खेल तमाशे देखके अंदर एक डर बैठ जावेगा ते हार वक्त परमात्मा याद रहेगा इत्थे का जही कटना हुई जिसने क्रोडा रप्या नू एक पाल दे विची सुवा करके रख दता ते क्रोडा पती पर वार आज दारदार पड़ कंदेले मजबूर है एक गाल है जनाला दे नाल लाग देक पेंड दी जिते पिछले तेन साला तो जिते एक 32 साला नौजवान मंज़े दे उते लाश दी तरह पया अपनी जेंदगी कुछ आ रहे है उस नौजवान दे नाम सोख परीच सेंग सोख है ड़ो की 22 साला दा है एक बड़ी ही जीपते बड़ी दुखताई हालत दे वेच उप्या होया है सोख परीज सेंग एक जिन्दा लाश बाण चुकिया है सारा स्रीर एकदम डेड है मूँते नकते होते पाईपा लगिया हो याने जिनादे नाल देन दे वेच थोड़ा थोड़ा पाणी जा फिर कुछ ख़़ाया पड़ाया जन्दा है अखा खुलिया ने पर शरीर हिला नहीं सकदा एक कोमा दी तरह हालत है अजेही हालत दे वेच सुख परीज सेंग के में पहुंचेया की है करण उस दे इस हालत दा ऐसने पिछे ता करण जानके तुसी हरान हो जाऊगे ते अंदर तक कम जाऊगे सुख परीज सेंग दिये जैही हालत दे पिछे एक खतरनाक साप है सिर्फ एक डांग ने पान्च जिन्दगीँ खराब करके रख दोतीया सिर्फ एक डांग ने क्रोड़ा रप्या सुवा करके रख दता ते अखान दे विच हंजू ही बचेने परवार दे बड़ी दुखी हिर्देद नाड सोखप्री सेंग दी माता ने दस्या कि आज तो तेन साल पहला उस दे लड़के सोखणू एक सापने कारदे विच ही डंग लिया सी कोच समा एलाज तो बाद ओ ठीक रहा पर अंदर ही अंदर कुछ चाल रहा सी जिस गालवारे किसे नो नहीं पता सी देखते हैं देखते हैं सोखप्री सेंग दे नाड कुझा जिया होया जेस दा पता परवार नो भी नी लगया जो तक पता लगदा उदो तक बहुत देर हो चुकी सी सापदे डंगन तो बाद उस दा अलाज ता चलिया पर पूरी ता ठीक ना होया पर पहला चल फिर सकदा सी पर उस सापदा जैर बहुत ज्यादा प्यानक सी एना प्यानक की उस दा होली होली असर कीता होली होली उस दे शरीर ने कम करना बंद कर देता पहला पहलता उख खोद अपना लाज करवांदा सी पर साप्ता जैर उज़े दिमाग दे उते हावी हो गया जैसे नाड उज़े दिमाग दा उज़े शरीर दे नालो कंट्रोल खतम हो गया ते ओफ एस आला दे बिच पहुँच गया एका जही हालत जैसनों देखना बहुत मुश्किल हो जानता है उज़े लाज दे विच औस दी सारी पुंजी लग चुकी है उना दी सारी जमीन जाइदा दो बेग चुकी है पर हाले भी क्लोडार पैर लगाओन तो बाद उज़ी हाला दे विच कोई सुदार नहीं आया दाज़े ये कि सोकपरी सिंग दे परवार दे विच ओस दी माता ओस दी करवाली दो बच्चे हन जो कि होन बहुत मुश्किलादे नाड अपने करदा गुजाला करदेने हैनने माडे हलाट ते उपरो करदी दशा बहुत माडी हो चुकी है मुश्किला दे नाल बच्चया नू पड़ाया जा रहा है जदो ना दी माता दे गोलो पुछया गया ता उस दी माता तो गालता की होनी सी बस हंजू ही दिखाई दे जिस दा नौजवान पुत्तरेंज लाश पाण के उस दे सामने अपया होवे जिसनों कदी उसने ऐसे बेड़े दे विच खड़ाया होए अपने बच्चे दे इंज हालत देखके उस मात दी अखा सुकिया नहीं रह सक दिया दस्या गया है कि कार दे विच होर कोई भी कमाईदा सादन नहीं है सोकपरी सेंग दी कारवाली दे पेके ही सारा खर्चा पानी कर देने क्योंकि उना दा अपना साब कुछ बेक चुकिया है बाकी रही सोकपरी सेंग दे इलाज दी गल ता एक एंजी उस परवार दी बड़ी मदद कर रहा है हाते उस दे इलाज दा सारा ख्याल राक रहा है पर एक साब कुछ काफी नहीं है क्योंकि जो हलाता दे वे सोकपरी सेंग है उसने एक वड़ी मदद दी लोड़ है सो एक डंग ने के में एक रोडा रपयानू पाल दे वेची खतम कर देता एक साब जो की डंग मार के चलिया गया पर उसने पांच जिंदगिया हमेशन दे लें खराभ कर देती है एक साब जिसने क्ल्या दे क्ल्ले ही खा ले ते दो शोटीया शोटीया जिद्धिया दे बिज जैर कोड़ दता साब हैत एक ख़थ एक कुद्रती जीव पर उस कुदरत ने किना करमा दा बदला लिया इस परवार दे को लो एताओ परमात्मा ही जानदा है सो परमात्मा दे को लो डर के चलना ही समझ दारी है ओजी जादत तो बिना तेक पता तक नी हिल दा इस परवार नो लोड है तो अड़ी मदद दी क्योंकि असल सेवा इस तरह दे प्रवारा दी मदद कारंदी बिच है एथे ही तो अड़े रखे गे दिस्वान दा असल मतलब निकल के सामने आवेगा